मोदी सरनेम को लेकर Rahul Gandhi पर मानहानि का केस दर्ज हुआ, जिसके बाद सूरत कोर्ट ने उन्हें दो साल की सजा सुनाई, जिसके बाद उनकी सदस्यता तक रद्द कर दी गई। इस मामले को राजनीतिक रूप से भुनाने और सियासी फायदे के लिए bjp ने अपना हथियार बनाया और कहा कि Rahul Gandhi ने OBC वर्ग का अपमान किया है, जबकि उन्होंने मोदी सरनेम को लेकर अपना बयान दिया था। अब उसी OBC महासभा ने जेपी नड्डा को ही नोटिस थमा दिया है। पूरा मामला क्या है, रिपोर्ट में देखिए। जिस OBC वर्ग का हवाला देकर bjp लगातार Rahul Gandhi पर हमलावर नजर आ रही है, उसी OBC वर्ग ने जेपी नड्डा को नोटिस थमा दिया है। bjp का कहना है कि Rahul Gandhi ने मोदी सरनेम को चोर कहकर संबोधित किया था, जिससे OBC वर्ग का अपमान हुआ। वास्तव में मोदी OBC वर्ग में आते ही नहीं है, ये हम नहीं बल्कि खुद OBC वर्ग कह रहा है। इतना ही नहीं, bjp के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा का ज्ञान भी OBC महासभा ने बढ़ाते हुए इस वर्ग के बारे में जानकारी दी। मामले में अब जेपी नड्डा पर मानहानि का केस भी हो सकता है। अब राहुल से नहीं बल्कि जेपी नड्डा से OBC महासभा माफी की मांग कर रही है। ग्वालियर OBC महासभा ने नड्डा को नोटिस भेजकर 24 घंटे में जवाब मांगा है। नोटिस के हवाले से बताया गया है कि Rahul Gandhi के मुद्दे पर जेपी नड्डा ने ट्वीट में OBC महासभा का अपमान किए जाने की बात कही है। इस ट्वीट को आधार मानकर OBC महासभा राष्ट्रीय कोर कमेटी के सदस्य की ओर से जेपी नड्डा को नोटिस भेजा गया है। महासभा का तर्क है कि मोदी सरनेम OBC के रूप में कहीं दर्ज नहीं है, ना तो गुजरात और न ही केंद्र सरकार की सूची में OBC वर्ग में मोदी सरनेम कहीं दर्ज है। Rahul Gandhi ने सिर्फ मोदी शब्द का इस्तेमाल किया है, न कि OBC वर्ग का। इसलिए Rahul Gandhi के मुद्दे पर OBC विवाद में मोदी सरनेम के नाम पर OBC वर्ग को नहीं घसीटा जाए। OBC महासभा राष्ट्रीय कोर कमेटी के सदस्य धर्मेंद्र कुशवाहा का कहना है, कुछ दिन पहले bjp के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने अपने ट्विटर अकाउंट पर ट्वीट कर ये बताया कि Rahul Gandhi ने मोदी जी को चोर कहा है, ये मोदी जी का अपमान है। मैं जेपी नड्डा से ये पूछना चाहता हूं कि केंद्र की OBC की सूची में मोदी जी के नाम की कोई सूची नहीं है। गुजरात में जहां मोदी जी की जाति का कोई उल्लेख नहीं है, तो क्या कारण है कि आप OBC को एक ढोलक की तरह हर तरफ से बजा रहे हैं? तो साफ तौर पर यह कहा जा सकता है कि bjp का दाव अब bjp पर ही उल्टा पड़ने वाला है। db live ki report.